Madhyapradesh में उपचुनाव को लेकर पार्टियों ने मतदाताओं को साधने के लिए बिगुल बजा दिया है। देश की दोनों ही बड़ी पार्टियां ताबड़तोड़ सभाएं कर मतदाताओं को रिझाने में लगी है। ऐसे में शासकीय राशन में हेराफेरी का बड़ा मामला उजागर हुआ तो नंबर बटोरने के लिए congress ने जिम्मेदार को बाहर का रास्ता दिखा दिया। जी हां, हम बात कर रहे हैं महू में रहने वाले मोहन अग्रवाल की। मोहन अग्रवाल congress पार्टी के महू शहर के कार्यवाहक अध्यक्ष थे। सरकारी राशन में घोटालों के मामले में congress नेता मोहन अग्रवाल का नाम सामने आने के बाद पार्टी ने उन्हें उद्योग प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष पद से हटा दिया है, साथ ही पार्टी से भी निकाल दिया है। पार्टी से उनको निष्कासित करने का फरमान सोशल media पर वायरल हो रहा है। बता दें कि मोहन अग्रवाल पर पचास करोड़ का फर्जी बिल लगाकर सरकारी राशन में हेरफेर करने का आरोप है। गौरतलब है कि इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर घोटाले के आरोपियों की जानकारी दी थी। कलेक्टर ने बताया कि इंदौर के ट्रांसपोर्ट व्यवसायी मोहन अग्रवाल व उनके बेटे मोहित अग्रवाल ने सहयोगी आयुष अग्रवाल और लोकेश अग्रवाल के साथ मिलकर घोटाले को अंजाम दिया। चारों व्यापारियों ने पचास करोड़ का फर्जी बिल बनाकर गरीबों को लूटने का काम किया है। शासन ने मोहन अग्रवाल के गोदाम से छह सौ कट्टों से ज्यादा का राशन बरामद किया है। चारों आरोपी अभी फरार है। Bureau report, Khabarban news, Indore.